हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome back to our YouTube channel Manali Choubisa. आज हम बनाएंगे कुछ अलग से रेसिपी, उसके लिए आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मैंने यहाँ पे सबसे पहले तो Tomato, अदरक और हरी मिर्ची की प्यूरी रेडी कर ली थी। उसके बाद मैंने कढ़ाई में ऑयल लिया और फिर थोड़ा सा घी लिया है और उसमें मैंने ये चॉप करके शिमला मिर्ची को ऐड कर लिया। हमें इसको दो तीन मिनट तक फ्राई करना है। जब ये थोड़ी सी, हमें ज़्यादा तो शिमला मिर्च को कुक करना नहीं होता है, वरना इसका टेस्ट चला जाता है। तो हमें जब ये अच्छे से ऑयल में फ्राई हो जाए ना इस तरीके से, तो हमें उसको निकाल लेना है। उसके बाद हमें थोड़ा सा अगर ऑयल घी कम लग रहा है तो थोड़ा और रख के फिर पनीर के क्यूब्स ऐड करने हैं और पनीर को भी अच्छे तरह से फ्राई कर लेना है। थोड़ा इसका कलर चेंज हो जाता है। आप चाहें तो इस स्टेज पे हल्दी भी डाल सकते हैं ताकि पनीर का कलर चेंज हो जाता है, या फिर आप मैरिनेट करके भी फ्राई कर सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है। फिर यहाँ पे मैं थोड़ा और ऑयल और, और घी लूँगी ताकि अब हम, अब हम सब्जी प्रिपेयर करेंगे, है ना। तो उसके लिए सबसे पहले मैं ये जो स्पाइसेस होते हैं, जो खड़े मसाले होते हैं ना, वो यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने काली मिर्ची, लौंग, ये चक्री फूल, बड़ी इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता यूज़ किया था। फिर मैंने यहाँ पे जीरा ऐड किया और उसके बाद मैं यहाँ पे फाइनली चॉप अनियन ऐड कर रही हूँ। ये भी अब यहाँ चाहे तो इसकी भी पेस्ट बना सकते हैं, लेकिन मुझे ये ऐसे ही पसंद है इसलिए मैंने इसको ऐसा रखा था। तो जब ये अच्छे से फ्राई होने लग जाए उसके बाद हमें इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। इस स्टेज पे ही हमें अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करना है जब हमारा प्याज आधा पक जाता है, वरना वो जल भी सकता है। उसके बाद ये जब दोनों अच्छे से पक जाए, हमें जो टमाटो की प्यूरी अच्छे से रेडी करी थी ना, वो हमें ऐड करनी है, अच्छे से ग्रेवी बनानी है। फिर यहाँ पे मैं सारे स्पाइसेस ऐड कर लूँगी। यहाँ पे मैंने Red chilli powder use किया है टू टीस्पून, फिर मैंने हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, फिर धनिया पाउडर और फिर ये नमक ऐड किया है। सारी जो मेजरमेंट्स होगी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है, थोड़ा कलर अच्छा आ जाएगा उसके लिए, टोटली ऑप्शनल है। फिर यहाँ पे थोड़ा पानी डाल के हम ग्रेवी को पकने देंगे। जब ऑयल सेपरेट होने लग जाए ना, उसके बाद हमें इसमें हमारे सारा जो हमने कुक करके रखा था वो ऐड करना है। तो इससे पहले हम यहाँ पे थोड़ा सा बेसन ऐड करेंगे। बेसन यहाँ पे हमारी ग्रेवी को गाढ़ा रखेगा, हमारी ग्रेवी को सेपरेट नहीं होने देगा। पानी अलग जाता है, कभी ग्रेवी अलग जाती है ना, वैसा नहीं होगा। एक चम्मच बेसन डालेंगे, उससे हमारी सारी चीज़ें बाइंड रहेगी। ये अब ऑयल सेपरेट हो गया, हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी और डालेंगे और इसको दो मिनट उबाल के फिर इसमें हम मटर ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने मटर को पहले बॉईल नहीं कर रखा है, ये फ्रेश मटर है। हम इसको इसी के साथ बॉईल होने देंगे। पाँच मिनट इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे और उसके बाद हम हमने जो शिमला मिर्ची और पनीर को अच्छे से सेक के रखा था ना, मतलब फ्राई करके रखा था, तो वो ऐड कर लेंगे। अब इसको हमें ज़्यादा देर नहीं पकाना है, बस दो तीन मिनट हमें अच्छे से कुक करना है।
ये देखो कितना सही ब्यूटीफुल सा कलर आया ना। अब यहाँ पे मैंने Shahi paneer masala वगैरह तो मैंने यहाँ पे वो यूज़ किया है। आप यहाँ पे गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, वो भी सेम टेस्ट ही देगा। और नहीं भी करेंगे तो भी हमने जो पहले स्पाइसेस यूज़ लिए थे, मतलब खड़े मसाले यूज़ लिए थे ना, तो वो टेस्ट तो आ ही गया है। उसके बाद लास्ट में मैंने यहाँ पे धनिया और ये मलाई यूज़ करी है, मैंने Cream यूज़ नहीं करी, मैंने घर की फ्रेश मलाई यूज़ करी है। उसको अच्छे से फेंट लिया था और उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर ली है। एंड ऑल्सो गाइज मेरा इंस्टा पेज भी है उदयपुर फूड जोन, उसको चेक करना मत भूलना, उसको भी ज़रूर से चेक कर लेना। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो like share and subscribe. Thank you.